हेलो एवरीवन, मैं उत्तम चौहान आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज हम हरियाणा पुलिस की एक new update के बारे में जिक्र करेंगे। देखिए, आप सभी को पता है हरियाणा पुलिस जो मेल कांस्टेबल का एग्ज़ाम था वो हो चुका है और उसकी जो जितनी भी जो आपने ऑब्जेक्शन थे वो भी डाल दिए हैं। लेकिन आप जो है वेट कर रहे थे कि result कब तक आएगा, क्योंकि एक न्यूज़पेपर था जिसके अंदर पंद्रह तारीख से जो है आपके फिजिकल दिखा रखे थे और आपका जो result जो है अब तक आ जाना चाहिए था। जो आपका रिटर्न का जो result है उसकी डेट जो है लगभग वो तेरह से पंद्रह तारीख के बीच बताई जा रही थी, लेकिन फिर कुछ मतलब किसी न किसी कारणवश इसको जो है आगे करके बताया जा रहा था कि 20 नवंबर को जो है ये आपका result आने वाला है। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि जो हरियाणा पुलिस का जो प्रोसेस था इतना फास्ट था या फिर hssc का इतना फास्ट प्रोसेस था, लेकिन इसको थोड़ा स्लो कर दिया गया है। इस स्लो करने के पीछे रीज़न क्या है, क्यों हो रही है देरी? देखिए, सब चीज़ फिक्स होने के बाद एग्ज़ाम हो चुका है, सब कुछ हो चुका है, सब मतलब जो पीएसटी की जो तैयारियां हैं वो भी hssc की तरफ, तरफ से पूरी हो रखी हैं, फिर भी जो है पीएसटी के लिए कॉल क्यों नहीं आ रही, मैं आपको बता देता हूं। देखिए क्यों हो रही है देरी। देखिए, आप सभी को पता होगा कि सीआईडी इन्वेस्टिगेशन चली हुई है। देखिए, जितने भी एक्स्ट्रा पाँच नंबर मार्क्स लेके जो भी मतलब फर्जी नंबर लेकर जितने भी बच्चे लगते थे उनके लिए अब गुप्त सीआईडी जांच चली हुई भी आपको मैं बता देता हूँ। जो एसआई की जो जांच जो होनी थी उसके साथ ही अब देखिए female constable का भी result नहीं आया। उसका रीज़न भी यही है क्योंकि सीआईडी की गुप्त जांच चली हुई है। जिन्होंने जिन जिन बच्चों ने पाँच मार्क्स जो है एक्स्ट्रा जोड़े थे उसके लिए उनकी जो जांच चली हुई है। वैसे लड़कियों की जांच जो है ये बिल्कुल पूरी हो चुकी है और लड़कियों का result आज या कल में कभी भी ये result जो है आ सकता है, ये मैं आपको बता देता हूँ। लड़कियों की जाँच बिल्कुल कंप्लीट है, लड़कियों का result जो है बिल्कुल कंप्लीट हो रखा है, बस देरी है, बस एक मतलब इंतजार है result कब तक आए, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूं कि मेल कांस्टेबल के रिगार्डिंग क्या चल रहा है। देखिए, मेल कांस्टेबल के लिए सीआईडी जांच तो देखिए चली रही है, सब प्रोसेस चले हुए हैं, जितने भी hssc ने बिल्कुल क्लियर कर दिया, जिस जिसने ये पांच नंबर लगा रखी है उनकी गुप्त नीचे ही नीचे जो है जांच चली हुई है, ठीक है। उसके अलावा देखिए एक सबसे बड़ा रीजन ये हो रहा, हो रखा है कि नॉर्मलाइजेशन का जो फॉर्मूला है उसके अकॉर्डिंग इनको बनाने में जो hssc जो है थोड़ी देरी कर रही है, या फिर आप ये मान सकते हो कि नॉर्मलाइजेशन इस एग्जाम का होगा और एक भाई hssc अब की बार रिवाइज्ड की डालने वाली है, ठीक है। अब रिवाइज्ड की डालेगी और ये सारी चीज़ जो है फंक्शन करेगी, इसमें थोड़ी देरी हो सकती है, लेकिन ये कहीं पर नहीं है कि पाँच दिसंबर को आएगा result. देखिए, बहुत सी मतलब चैनल्स पर, बहुत से यूट्यूब चैनल्स पे ये दिखाया जा रहा है, बहुत सी जगहों पर पोस्ट देखी होगी आपने कि पाँच दिसंबर को एग्जाम होगा, सॉरी जो result जो है वो आने वाला है। ऐसा कुछ नहीं है भाई, आपका result बीस नवंबर तक भी आ सकता है भाई ये, लेकिन इसकी पॉसिबिलिटी थोड़ी कम लग रही है, कम नज़र आ रही है, क्योंकि hssc ने अपना प्रोसेस जो है वो थोड़ा अलग कर दिया है, ठीक है। क्योंकि hssc अब की चाह रही है कि अब की बार मैं रिवाइ मतलब जो है रिवाइज्ड की डालें, उसके बाद जो है अच्छे से नॉर्मलाइजेशन कर थोड़ा मतलब समय लग जाए, लेकिन बच्चों की कोई भी क्वेरी नहीं रहनी चाहिए। इन सभी का निपटारा करने के लिए hssc का जो जो बोर्ड है, hssc बोर्ड ने ये डिसाइड किया है कि थोड़ा टाइम ज़्यादा लग सकता है, लेकिन हम एक भी क्यूरी नहीं रहने देंगे। ये ऐसा जो है hssc के मेंबर्स का कहना है और ये ही रिपोर्ट आ रही है। अब तक ये रिपोर्ट नहीं आई है कि 5 दिसंबर को आपका result आएगा। आपका result कभी भी आ सकता है। आप फिजिकल की तैयारी करते रहिए, फिजिकल की तैयारी को ढीला मत छोड़ना। मैं फिर कह रहा हूँ, आपका result 20 नवंबर तक भी आ सकता है। इसकी पॉसिबिलिटी तो कम लग रही है, लेकिन ये बात बिल्कुल गलत है कि ये result 5 दिसंबर को आएगा। बिल्कुल नहीं है ऐसा भी 5 दिसंबर को आएगा। आपका result 20 तारीख तक भी आ सकता है, बीच में भी कभी आ सकता है, लेकिन थोड़ी पॉसिबिलिटी कम लग रही है क्योंकि hssc ने अपना प्रोसेस जो है वो क्या कर दिया भाई, अलग कर दिया है। रिवाइज की देने वाली है, रिवाइज की के साथ वो जो है आपका नॉर्मलाइजेशन भी जो है अच्छे से करने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद आपका result देने वाले हैं। अगर उन्होंने ऐसा नहीं किया तो आपका result पहले भी आ सकता है। लड़कियों के लिए मैंने आपको बता दिया, लड़कियों का प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है, सीआईडी जांच वगैरह सब कुछ हो चुका है, उनका कभी भी result आ सकता है। हाँ, कमांडो का एग्जाम भी आप सभी को पता होगा कंप्लीट हो चुका है। उसकी एक आज जो है, आज से उसका ऑब्जेक्शन लिंक ओपन हो जाएगा। एक दो दिन में ऑब्जेक्शन लिंक होने के बाद उसकी भी थोड़े 5 नंबर की सीआईडी जांच चलेगी। उसके बाद जो है लगभग जो है इस मंथ के लास्ट तक कमांडो का फाइनल result देखने को मिल जाएगा। और एक और जो है चांसेस जो मिल रहे हैं वो ये है क्योंकि इन सभी की ट्रेनिंग एक साथ होनी है, इन सभी की ज्वाइनिंग एक साथ होनी है, एसआई की, female constable की, कमांडोज की, सबकी एक साथ ज्वाइनिंग होनी है, एक साथ सब प्रोसेस होना है। इसलिए भी ये देरी जो है धीरे धीरे hssc ने अपने प्रोसेस को स्लो कर दिया है, ठीक है। तो ये आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन थी। जो बच्चे ये सोच रहे थे कि जी 5 दिसंबर को जो है result आएगा, क्योंकि बहुत से देखे हैं मैंने, बहुत से फ़ोन आ रहे हैं, कॉल आ रहे हैं, वो कह रहे हैं कि अब तो 5 दिसंबर से होगा, अब तैयारी को मतलब स्लो कर देते हैं वो भी। तो भाई फिजिकल की तैयारी को मत छोड़ो, ज़रूरी नहीं है कि 5 दिसंबर को आए, ये 20 नवंबर तक भी आ सकता है। ये बात मैंने आपको बता दी। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो आप इस इन्फॉर्मेशन को शेयर करें। धन्यवाद।